कि मुझाए कि हैं वार्ण है कि हलो दोस्तों अब सब लोगों को टीडियस पॉर्ड में तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे मार्कति सुचगी का डिजयर का जो नया वाला वर्सन है उसका इंजिन में क्या-क्यास पार्स रहता है जो जिसके बार में आप लोगों को सब को जानना चाहिए है किए नहीं कि दूbol Wal e gift का सर्विसिंग के टाएंफ्र पे हो या रिखते हैं और है उसमें इंपोर्टन चीज जो है वो सब को जानने के कोसिस करेंगे हैं कि तो देखिए ये लगबगुस इस तरह का दिखता है हम लोग को इंजिन वेसे इंजिन का कमपार्टमेंट और डिफरेंट जो पार्स लगा रहा है और हम जाके एक-एक करते भी देखेंगे कौन से वाला पार्स क्या हैं तो यह है उसका में इ रख्लक है और यह बाला चीज उसका air intake है आप देख सकता है यह जुन के आया हुआ है इस air intake के अंदर से हवाँ जाता है वह इंजिन में कि छो कि वहां पे फ्वियल BORNE हैके बाद वो इंजने को पाउरम को और इसके अंदर से यह वला इऊस उपनिंग और यह यहां से भवाज आता है आंदरा अ इसे गाड़ी को ँचैनिक पॉर्हाण टांवर मलता है वह वएल जाण लोनिके बाद जाड़ी पा ते बात उसको जो basic जो power मलता है, इसके जरेसनी उलता है और ये वाला जो चीज है, आप तेखें ये waterlusive है, इसमें क्या होता है न हम लोग पानी ढालते हैं, जो वाइपर में जो पानी निकलता है तो इसके बाद देखे यह बाला है उसका ओयल डिजर्व डेक फुर्ट डिजर्व इसको बोलते हैं तो इसको भी ये भी बहुत ही इंपोड़ांट चीज़ है तो इसको भी इसको भी जो ऑल है उसमें तो हमेंसा बनाए रखने आपको अपने लेबल पर तो कम होना ना दे एक इसको हमेंसा ही एक पर्टिकुलर लेवल तक बनाया रखे इसको कभी कम होने ना दे तो यह बोला है उसका और उसके बाद देखें अभी यह देख सकते हैं आप उसका इंजन का पुरा पार्स यह बाला चीज़ भी देखें यह उसका गाड़ी का जो पुलन के लिए तो थड़ा ठंडा रखने के लिए उसका इंजन को ठंड़ा रखने के लिए इन्टेक है जहां पर आप दिख सकते हैं कि फ्यान लगा है मॉटर के जरिए तो गारी जब खड़ी रहती है चलने के टाइम पर तो हवा तो मिल जाता है लेकिन खड़ी रहने के टाइम पर वह तो हमेसा देखिए कि यह इंटेक से जो हवा जाता है अंदर वो कैसे थंडा रहेगा एंजिन हर तेम पे उसके लिए वो मॉटर को थोड़ा चेक की जिए बीच में और यह है उसका जो कूलांट है कूलांट का यह इंटेक है इसके अंदर जो गाड़ी का जो एसी का वागरा थंडा करने के लिए रहता है उसका पूलेंट इस्प्रेंट अंदर टालाता है यहां पर मैं आपको एक चीज़ बता रखना चाहूंगा कि गाड़ी जब ऑन कंडिशन में हो गाड़ी का जब आप यूज कर रहे हो उस टाइम पर इसको मत खुलिए कि यह बहुत गरम रहता है और यह सपील होके आपके सरीर पर सकता है इससे बहुत डैमेज हो सकता है इसलिए इसके वारे में थोड़ा दोड़ा खेंग है और यह है उसका बैक्टरी अब देख सकते हैं इसमें एक वेट्री लगा हो टाए बारा बूदर का तो दिक विसका सिप्टी की वजसे उसके उपर कोभर भी लगाया पर है जो कि बहुत ही अच्छा चीज़ है तो यह हो गया उसका डिजार का वैक्टरी और हमें सब देखें कि बैक्टरी का एक सर्विस लाइफ होता है वो लाइफ खतम हो जाने के बाद उसको चैंज कर लेना चाहिए तो इसके बाद देखते हैं पैटरी का और एक चीज़ का ध्यान रखें वैक्टरी का जो यह जिए एसीड वैटरी है लिड़ इस वेटरी है तो इसका फ्यूज यहां पर रखा होगाता है तो इसको भी थोड़ा कभी कर भी ध्यान दीजिए और देखें कि उसका सारा फ्यूज ठीक से है या नहीं तो यह वाला देखें उसके अंदर यह देख सकते हैं फोर चैनल एबेस है यह वाला जो पार्स देख रहे हैं जो चारो और मेंटिनेंस के टाइम पर यह सब को चेक करना चाहिए एक बार तो यह वाला देखें उसका जो चारो नली टैप को जो है कफल प्लेट इसको बोलता है कफल पार यह पाइप भी जो है देख सकते हैं आप इसको यहां से उसका एक्जूस जाता है बाहर गाड़ी पाड़ी सब्सक्राइब के बनावा और यहां पर उसका एक मोटर लगा हुआ है जो साइद उसका मुझे तो ठीक से पता नहीं है अगर आप लोगों को मालूम होगा तो कॉमेंट 6 में रखिए कौन सा टैक का मोटर है मुझे जितना तक मालूम है कि यह साइद वो जो गाड़ी स्टा पोसं जो मैंट को संबता है झालत और यह वाला भी दिखे यह वाला जो है उसका काड़ि का द्यरेश्टों होता है और जो स्टियरिंग हिल चेर निदे design यह मेंसे उड़ा हुआ होता है और वह मोमेंट करने के लिए एक राड भी आ से लाँए बोत गियर्बोक्स और स्टेरिंग का जो रॉड है यहां पर कनेक्टेड है और कुछ इलेक्टिकल कनेक्शन से बगरा जो गाड़ी का स्टेटर्स चानने के लिए यूज होता है उसका पाउस्ट्री बगरा को इंफ्रमेशन लिए के लिए तो यहां नीचे भी देख सकते हैं आप एक्सिल का है और एक्सिल के साथ रोड पानिक्शन और देख सकते हैं इधर बहुती क्लियर लिए जो की पहिया पे लगभाता होता है तरका जो पहिया है इसमें लगभा रहता है अग्धा कि चलिए देखते हैं कुछ दिस्ता पार्श बगएरा और क्या कैसा थे इसमें यह बला दिखिए यह एक नौच दिया गया है यहां पर यह जो गाड़ी का जो आपका इंजिन का बे है उसको ढखने के बाद एक लॉकिंग मेकानिजम है यहां से वह लग जाता है तो गाड़ी इस तरह करने से वह खुल जाएगा और वह आटोमेटिकली गाड़ी का जो बोनेट है उसको डालने के बाद वह आटोमेटिकली लॉक हो जाता है उसका वह लखी मेकनिजम है यह आप देख सकते हैं स्प्रिंग लगाओ है और यह क्यासे काम करता है आप तो उसके बाद चलि सब्सक्राइब के लिए इसके अंदे के बहुत सर पार्स है जो कि लेदर बेल्ट के साथ लगा हुआ है मोमेट के लिए वो भी साहिद कुस्टे का मतट लगा है जिसके मैं पहले से बोला और यह वाला दिखे यह इंजिन ओल डालने के लिए इसका इन्टेक वाला पोर्शन इसको खुल के इसमें इंजिन ओल डाल सकते हैं पर यह वाला बहुत ही इंपोर्टन चीज़स आप लोग को जान रखना चाहिए कि हो सकता है कि बीच वीचे आपको इंजिन ओल जब चेंज करने का टाइम आये तो यहां से आप इंजिन को डाल सकते हैं और तूराना वाला लीचे का जो आउट्रेट पॉर्षण है वहां से निकल के निकल सकते हैं तो ये था कुछ इंपर्टान पार्ट परक्राइब और यह देखें यह वाला जो येलो वाला चीज है इसको निकल का आप देख सकते हैं कि इंजिन ओल कहां तक है उसके वह लेवलर है उसका इसको तो यह कि था कुछ इंपर्टान स्पार्ट पढ़रा का डिस्क्रिप्शन जो कि गाड़ी का बहुत ही बेसिक साथ चीज़े हैं और जिसको आप लोगों को सब लोग को जामना चाहिए यह हो सकता है कि गाड़ी का मेंटनेंस के दौरान आप लोगों को वह वाला चीज को इ सब्सक्राइब कीजिए और क्रिदेशी वर्ड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवागा